आपका वेल्गम कुश्चन नंबर 7 इंपोर्डेंट कुश्चन है एक्सरसाइज 6.3 क्लाश 10 चैप्टर 6 ट्रेंगल्स का हम यह करने जा रहे हैं फिगर बनी हुई है इन फिगर 6.38 फिगर नंबर है 6.38 इसमें क्या है AD and CE और ट्रेंगल ABC इंटर्सेक्स इच अधर एड़ पॉइंट पी Altitudes है यह AD तो यहां 90 डिगरी का एंगल बनेगा इधर भी 90 का बनेगा Altitudes है और CB Altitudes इधर 90 का इधर 90 डिगरी का एंगल बनाएंगे यह इंटर्सेट करते हैं दोनों P पर So that AEP अब हमें कौन सा ट्रेंगल लेना है यह वाला जो हमने सेड कर दिया AEP और कौन सा लेना है CDP यह वाले जो सेड बाले हैं इन दोनों को सिमिलर बताना है तो very easy तो हम इसमें क्या करेंगे इसमें यहां पर एंगल 1 ले लो और यहां पर एंगल 2 ले लो तो यहां लिखतो सीदे एंगल 1 इस उकल टू एंगल 2 वर्टिकली अपोजिट एंगल जो हमने इसकी बात करी तो यहां पर ई पूरा आ गया दी पूरा आ गया तो एंगल ई जूकल टू एंगल डी पर्पेंडिकूलर से तो 90 डिग्री इच आ जाएंगे यह क्या है पर्पेंडिकूलर से उल् c d p by a a similarity by a similarty आ गया अब हम इसका second part देखेंगे second part में क्या है? a b d अ b d यह बड़ा वाला ट्रेंगल a b d तो इसमें 90 डिग्री आ गया d और दूसरा कौन सा है c b e तो हमने देखो जला ध्यान से देखो A, B, D तो इसमें पूरा B आ रहा है फुल भी आ रहा है और फिर हमने लिया C, B, E तो इसमें फुल भी आ रहा है तो इसमें क्या आ जाएगा इसमें angle B is equal to angle B यहाँ पर क्या लिख दो common यह common आ गया और angle D पूरा आ रहा है angle D और angle E यह दोनो 90 degree each आ जाएगे यह perpendicular से है यह perpendicular से है यह altitude से यही बात है therefore triangle कौन सा triangle यहाँ से second part second part में क्या आ जाएगा A, B, D is similar triangle C, B, E by AA similarity criteria आप बार बार नहीं लिख रहे है आप यहाँ लिखते हैंगे similarity criteria अब हम इसमें third part third part देखेंगे तो third part इसमें क्या है third part में A, E, P A, E, P वही वाला triangle आ गया A, E, P छोटा वाला A, E, P यह वाला आ गया और दूसरा A, D, B A, D, B बड़ा वाला A, D, B तुजरा ध्यान से देखो A, E, P A, E, P और दूसरा क्या नाम दिया है A, D, B तो इसमें यह A common आ रहा है इतना part common आ रहा है तो हम इसको angle 3 नाम देदें क्योंकि burn or 2 दे चुके हैं तो angle यहां लिख दो A, E, P and triangle कौनसा A, D, B तो इसमें देखो हमने A, E, P तो इसमें angle 3 आ रहा है A, D, B इसमें भी angle 3 आ रहा है तो angle 3 is equal to angle 3 common यह common आ गया और angle D और angle B आ रहा है यह 90 degree each 90 degree each क्यों? यह perpendicular altitudes हैं तो therefore triangle therefore triangle कौनसे triangle? A, E, P similar triangle C, B, E triangle A, E, P will be similar to triangle C, B, E by A, A similarity criteria तो A हो गया अब हम move कर रहे हैं यहां पर fourth part के तरफ अब हम देखेंगे इसका fourth part तो fourth part में क्या है? fourth part में हम consider कर रहे है triangle यह ना triangle कौनसा triangle ले रहे हैं? PDC PDC and triangle BEC अब देखिए PDC PDC यह वाला वा आ गया छोटा वाला पहले लिया था ना PDC और BEC BEC तो इसमें C common आ रहा है पूरा C नहीं है इतना part C कौनसा? DC P तो हम इसको four देदेंगे क्या देदेंगे यहां पर? four ध्यान से देखेंगे आप ध्यान से देखो यहां पर PDC PDC में यह four आ गया और दूसरा BEC BEC में भी four आ गया तो इहां लिख दो angle four is equal to angle four यह common है और क्या है? D D आया ना PDC D आ गया BEC E आ गया तो angle D और angle E angle D और angle E यहां पर यह गलत हो गया है यहां पर angle D और angle E आएगा angle B नहीं angle E angle E आएगा यहां पर D और E 90 degree D और E 90 degree D और E पर है तो जहां पर भी 90 है होँआ D E आएगा D और E तो और दूसरा यहां पर कौन सा? अभी बोला था हमने PDC तो angle D है? और दूसरा BEC angle E 90 degree E यह 90 degree E यहांगे क्योंकि altitude से हैं या perpendicular से हैं therefore triangle फूर्थ पार्ट कौन सा? P, D, C triangle P, D, C similar होगा B, E, C, K by A A similarity criteria तो आपके हमने बारी-बारी से चारों पार्ट्स प्रूब कर दिये और इसलिए चार पार्ट्स हैं एक दूसरी से रिलेटिड हैं इसलिए एक कोशन बन जाता है important तो I hope यह आपको समझ में आया होगा अगर आपको इस समझ में आया है तो हमारे वीडियो को लाइक करें सेर करें सब्स्क्राइब करना न भूलें अब हम नेक्स्ट वीडियो में कोशन नमबर 8 हो गया 9, 10 और आगे 16 तक करेंगे थैंक्स गोड़ करेंगे